हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो बच्चों? होपफुली बढ़िया होंगे। एडवांस MID SESSION 07 का अपन सॉल्यूशन कर रहे हैं। टॉपिक है capacitance, magnetic effect of current, magnetism, EMI and AC. Question क्या है? A series LCR circuit containing the resistance of 120 ohm has the angular resonance frequency. ये मीन अपन को गिवन क्या है? R is given है, R is है 120, omega is given है 4 into 10 to power 5 radian per second. At the resonance, the voltage across the resistance and the inductance is. Now resonance है तो रेजोनेंस के टाइम जो भी वोल्टेज होता है वो बैटरी का होता है। तो अपने पास E दे रखा है, या मैं VR बोलो वो गिवन है, that is equal to sixty. And moreover resistance across the VR और VC equal होता है, sorry VL, VL and VC equal होता है, वो दे रखा है आपको 40 वोल्ट, ठीक है, respectively. Then value of inductance, आपको वैल्यू ऑफ इंडक्टेंस पूछा है, तो वैल्यू ऑफ इंडक्टेंस कैसे फाइंड करेंगे? देखो वैल्यू आपको L पूछा है, L के लिए अपन को क्या क्या डेटा चाहिए? देखो डेटा अपने पास डेटा चाहिए, what is given, what is VL is given, VL है वो होता है I into XL, ठीक है। VL, VL आप को गिवन है 40, 40 is equal to I, I होता है total current EMF divide by resistance, resistance given है 120 और ये होता है ओमेगा L, ठीक है। जब इसको अपन वैल्यू पुट करेंगे, क्योंकि सारा डेटा पता है अपन को, L put करेंगे तो इसका आंसर है, इसका आंसर आया है, इसका आंसर आ जाएगा ये फर्स्ट वाला जीरो पॉइंट, सॉरी फर्स्ट वाला नहीं, ये आ जाएगा आंसर सेकंड वाला zero point two. Okay, next question क्या पूछा है इसमें? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, वो का वही क्वेश्चन है वापस, the value of the capacitance, आपको कैपेसिटेंस की वैल्यू पूछी है, तो कैपेसिटेंस कैसे फाइंड करेंगे? तो कैपेसिटेंस फाइंड करने का अपने पास दो मेथड है, एक तो अपने पास एंगुलर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है L बाई सी, तो अपने पास L की वैल्यू ऑलरेडी आ गई है, ये अपन को गिवन है, यहाँ से अपने पास C आ जाएगा, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा first. Okay, next, next given capacitor of capacity 5 microfarad is connected to the battery of EMF 10 volt. आपको C given है स्टार के अंदर 5 माइक्रोफैराड और EMF given है 10 volt as per diagram. If dielectric constant of value K equal to 2 is inserted in the capacitor, अब ये बोला है कि एक अपने पास अपने डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है K जिसका वैल्यू 2 है, उसके अंदर इंसर्ट कर दिया, तो एक तो बात आपको समझ में आ गई कि जो C final आया है, जो नया आएगा वो होता है K time of C, तो नया कैपेसिटेंस हो गया 10।
ठीक है। Then work done by battery cell will be, work done by battery का फॉर्मूला होता है work done by battery is equal to delta Q into E. Charge कितना फ्लो हुआ, नाउ चार्ज कितना फ्लो होगा तो मेरे पास Q final कितना है, Q final है C final ten into ten, और Q initial कितना है, Q initial मेरे पास है Q की क्या होता है CV, तो C पहले कितना था फाइव इंटू टेन, तो मेरे पास डेल्टा Q है, E का वैल्यू अपन को गिवन है। जब अपन इसको अपन वैल्यू पुट करेंगे तो इसका जो आंसर है आ जाएगा वो थर्ड, that is 500 ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हाँ, इसी का पार्ट है हीट जनरेटेड will be. अब हीट कितनी जनरेट होगी, तो हीट जनरेट करने का एक बहुत सिंपल सा और बहुत अच्छा सा फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना है, वो है U initial plus work done by battery is equal to U final plus heat. ये आपको फॉर्मूला हमेशा याद रखना है। Now you initial कितना है, you initial है half C V square, C कितना है फाइव, वी कितना है टेन का square. Work done by battery अपन ने अभी फाइंड किया है फाइव माइक्रोजूल। You final कितना है हाफ, सी कितना है, अब सी हो गया है टेन, तो टेन इंटू टेन का स्क्वायर प्लस हीट। जब अपन इसको सॉल्व करोगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा थर्ड वन, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है a circular conducting loop of radius R naught and having the resistance per unit length lambda. ये आपके पास एक है, ये are not और इसका रेसिस्टेंस पर यूनिट लेंथ मतलब आर बाई एल जो है that is equal to lambda, ठीक है। Place in the magnetic field which is constant in the space and time, जो बी का वैल्यू है वो कांस्टेंट है, वो वेरी नहीं कर रहा है। The end of the loop are crossed and the pulled in the opposite direction with velocity v such that, देखो ये आपको डायग्राम दे रखा है कि इसको वेलोसिटी v से थ्रू फेंक रहे हैं, इसको v को v मतलब ऐसे पुल कर रहे हैं, एक दूसरे के ऑपोजिट पुल कर रहे हैं। Uh, such that loop always remains circular, loop हमेशा सर्कुलर रहेगा। Radius of the loop goes on decreasing, definitely decrease होनी पड़ेगी, तो आपको फाइंड करना है। तो देखो पहला तो मैं क्वेश्चन पहला है रेडियस के रिगार्डिंग कि कैसे चेंज होगी, तो मैं एक बार ये डायग्राम बना लेता हूँ यहाँ पर। एक्चुअली अपने पास ऐसा एक सर्कल है, वी से ऐसे खींच रहे हैं और वी से ऐसे खींच रहे हैं, तो कैसे करना देखो रेडियस अपन को पता है कि जो एल है वो कितना रहेगा टू पाई are. Now इसको मैं डिफरेंशिएट करता हूं तो D L by D T is equal to two pi D R by D T. Now देखो D L by D T length किस रेट से चेंज हो रही है, तो लेंथ टू से चेंज हो रही है, वी और वी, तो ये हो गया two V is equal to two pi D R by D T. तो मेरे पास डी आर बाई जो डी टी आ रहा है वो आ रहा है v divide by pi. अब आप यदि इसको सॉल्व करते हो इंटीग्रेट करके तो d R V divide by pi. एक ही ध्यान रखना कि जो रेडियस है वो डिक्रीज हो रही है तो यहाँ पर एक माइनस आएगा, क्यों? क्योंकि जो रेडियस है उसकी वो डिक्रीज हो रही है, तो यहाँ पर एक माइनस का ध्यान रखना है, minus V pi into D T. तो आप इसको सॉल्व करोगे तो आर का वैल्यू आ जाएगा R naught minus V pi into T. अब अपन बाकी तो मैं सब मिटा रहा हूँ, सिर्फ एक आर रख रहा हूँ। तो ये अपने पास देखते हैं इसका आंसर क्या आता है। तो अपने पास आंसर आया है, आंसर आया है R is equal to R naught minus V pi into T. तो अपन देख लेते हैं अब आंसर। तो R is equal to V pi T, तो ये, तो ये ऑप्शन अपना राइट हो गया। नेक्स्ट पूछा है the induce EMF induce in the loop. Now induce EMF, induce EMF के देखो मैं पहले फ्लक्स का फॉर्मूला लिख लेता हूँ। फ्लक्स फॉर्मूला होता है बी इंटू एरिया, वो कितना होता है पाई आर स्क्वायर, ये अपने पास फ्लक्स है। अब इससे अपना आंसर आ जाएगा। क्यों? ईएमएफ का फॉर्मूला होता है d phi by d T. तो बेसिकली देखो अपने पास आर भी दे रखा है और d R B D T, d R by D T भी हमको गिवन है और आर भी है। तो मैं इसको डिफरेंशिएट करता हूँ तो बी पाई इधर आएगा टू आर, इधर आ जाएगा d R by D T, ठीक है। अब आप इसका जब वैल्यू पुट करोगे तो वैल्यू पुट करोगे तो सेकंड आंसर भी सही आ जाएगा, ठीक है। नाउ उसके बाद आपको करंट, तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है, E divide by, E divide by क्या होगा, आर। आर जितना है, अब देखो आर कितना है, इंड्यूस ईएमएफ तो आर आ गया ई। नाउ are क्या रहेगा, आपको रेसिस्टेंस पर यूनिट लेंथ दे रखा है, तो किसी टाइम पर लेंथ कितनी है, लेंथ है एक्चुअली टू पाई आर, तो रेसिस्टेंस है वो हो जाएगा लैम्डा इंटू एल, ठीक है, क्योंकि अभी लेंथ are का वैल्यू अपने ऑलरेडी अपने पास है ही है, तो जब इसका वैल्यू पुट करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा fourth one. Okay, next, next in the figure R is fixed conducting ring of negligible resistance and the radius PQ. PQ is uniform rod of resistance R. एक ध्यान रखना, आपको ये जो है इसके अब रेसिस्टेंस गिवन है, तो मैं इसका डायग्राम एक अलग से बना देता हूँ, मुझे नेक्स्ट पेज में सॉल्व करना पड़ेगा। एक तो ये PQ है जिसका रेसिस्टेंस आपको R दे रखा है, इसका मतलब R by two तो रहेगा इधर और R by two रहेगा इधर, और एक आपको R दे रखा है ये। तो बेसिकली यहाँ इसके अंदर तीन रेसिस्टेंस, इसका आपको ध्यान रखना है। और ring and rotate rotated about this point in the clockwise direction with the uniform angular velocity omega, omega. There is a uniform magnetic field of strength B pointing inward, B inward है, and R is the stationary resistance. एक ये रेजिस्टेंस R है जो कि यहाँ पर स्टेशनरी है, जो आपको डायग्राम में दिख रहा है, ठीक है।
तो आपको करंट और सब फाइंड करना है। पहली बात तो अपन देखते हैं कि यदि ऐसे रोटेट हो रहा है तो इंड्यूस ईएमएफ का वैल्यू, अब इंड्यूस ईएमएफ का वैल्यू आपको पता होगा, वो होता है बी ओमेगा रेडियस का स्क्वायर डिवाइड बाय टू, ये होता है किसी कंडक्टिंग रोटेट होता है उसके अंदर। तो बात डायरेक्शन की की जाए तो देखो बी इनसाइड है, ये इस वाले पॉइंट की वेलोसिटी नीचे है, तो जो क्यू पॉइंट है that is high highest point, high potential point, और पी है वो भी क्या है, हाई पोटेंशियल पॉइंट है। तो ये अपने पास क्यू है, ये अपने पास पी है, ये इनका कॉमन सेंटर है। तो मेरा जो इसका सर्किट डायग्राम बनेगा वो ऐसा बनेगा, high point R by two, R by two ये, और यहाँ से एक बार और जो कनेक्टेड है वो है आर। तो ये मेरे पास सर्किट हो गया। अब ये है पैरेलल के अंदर, तो पैरेलल के अंदर ई का वैल्यू ये भी ई आएगा, ये भी ई आएगा, तो इसका ईएमएफ तो रहेगा इतना ही, और इसका जो रेडियस है वो चेंज हो जाएगा, पैरेलल में है इसलिए ये आर बाई फोर, और ये मेरे पास आर, तो इसके अंदर जो आई आएगा वो आएगा E divide by R plus R by four, ठीक है। तो जब अब अपने पास ये सब आ ही गया है, डेटा आ गया इसके पास, तो इसके जो आंसर आएगा वो आएगा इसका सेकंड एंड फोर्थ, जब आप इसको पूरे को डेटा को सॉल्व करोगे, ठीक है, सेकंड एंड फोर्थ। और ऑलरेडी मैंने बोल दिया है कि हाई पोटेंशियल है, तो हाई पोटेंशियल है तो करंट है इसके अंदर ऐसे, स्टेशनरी के अंदर करंट ऐसे जाएगा, ठीक है। तो सरकमफेरेंस से सेंटर की तरफ। नेक्स्ट, ये एसी का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पैरेलल और दोनों है। इसमें बस आपको बात ये याद ध्यान रखना है कि जो कैपेसिटर होता है उसके अंदर करंट आगे होता है, बाकी इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। तो इसका फेजर डायग्राम से एक्चुअली आपको डायग्राम बनेगा। मेरे पास ये I one है और लेटी आई टू है, मैं I one और आई टू का दोनों डायग्राम बनाता हूँ। देखो I one का यदि मेरे पास डायग्राम बना हुआ है ऐसे, तो मैं पहले सर्किट इसको सॉल्व कर रहा हूँ हंड्रेड और हंड्रेड वाले को, ठीक है। इसका इसमें तो आपको कोई शक नहीं आएगा कि इसका जो जेड वन आएगा वो आएगा हंड्रेड रूट टू, ठीक है, हंड्रेड रूट टू आएगा। आपको एंगुलर फ्रिक्वेंसी दे रखी है तो एक्चुअली ये भी फिफ्टी आएगा, तो इसका जो जेड टू आएगा, जेड टू आएगा वो आएगा फिफ्टी रूट टू। तो होपफुली इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब वो सीरीज वाला अलग है और ये वाला अलग है, तो सपोज यदि मुझे I one find करना पड़े तो I one का वैल्यू आएगा twenty divide by hundred root two. तो एक तो शायद क्वेश्चन ये पूछा है current through the resistance R, तो इसके अंदर जब इसको अपन सॉल्व करेंगे तो इसका फर्स्ट ऑप्शन वैसे आ जाएगा ये वाला, ठीक है। अब आ, इसमें खास करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि सेकंड में क्या रहेगा। अब इसमें एक जो इंपॉर्टेंट बात ये है, ये जो मेरे पास I one है इसके अंदर कैपेसिटर है, तो कैपेसिटर में क्या करंट आगे रहता है वोल्टेज से, किससे आगे रहेगा, 20 वाले से। यदि मैं इसका ई एज्यूम करूं कि इसके अंदर ई एम एफ है, तो यदि मैं यहाँ पर ई एम एफ लेता हूँ ई, क्योंकि मुझे कॉमन लेना पड़ेगा, ये दोनों पैरेलल है, तो पैरेलल करने का मेथड ये होता है कि इसका डायग्राम मैंने ई ले लिया, तो जिसके अंदर कैपेसिटर रहता है उसमें करंट आगे रहता है, और करंट आगे कितना रहेगा 45 से, क्योंकि ये दोनों इक्वल है। तो मेरा I one है वो तो आएगा ऐसे I one, और कितने एंगल पर आएगा ये 45 पर, और जो आई टू आएगा वो इधर आएगा, वो भी यहाँ पर आएगा 45 पर, क्योंकि यहाँ पर फिर ये दोनों का आपको इक्वल दे रखा है। और आई टू का वैल्यू है वो अपन लिख लेते हैं, आई टू का वैल्यू आएगा 20 डिवाइड बाई 50 रूट टू, ठीक है। तो अब तो करंट सर्किट से फाइंड करना है, ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो करंट का फॉर्मूला आएगा I square is equal to I one का स्क्वायर प्लस आई टू का स्क्वायर का रूट, ठीक है, ओके। तो ये अपने पास करंट आ गया। Now voltage across पूछा है, तो इसके अक्रॉस यदि आपको वोल्टेज पूछा है तो इसके अंदर वोल्टेज क्या रहेगा, V R is equal to I one into R कितना हंड्रेड, ठीक है। तो आप इसको जब इसको सॉल्व करोगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा first and third. Okay, next the inductor of two, आपको एल गिवन है two ten to power minus three henry and capacitance given है five microfarad, resulting LC circuit is said to oscillation. तो ये क्वेश्चन एलसी ऑसिलेशन का है। आ, इसमें आपको जो मैक्सिमम क्यू गिवन है वो है 200 माइक्रोकूलम। तो बेसिकली अपने पास ये एक एलसी ऑसिलेशन है, ये एल है और ये सी है। अब देखो क्वेश्चन आप पढ़ लो, मैं पेपर से क्वेश्चन पढ़ता हूँ क्योंकि वो कवर हो जाता है पूरा क्वेश्चन। तो क्वेश्चन ये है, connected Q denote the instantaneous charge on the capacitor and I current the circuit. आपको बोला when Q is 100 microcoulomb, मतलब फुल कैपेसिटर चार्ज नहीं है, then value of D I by D T क्या रहेगा। तो अपने पास कैपेसिटर पर आपको चार्ज जो दे रखा है वो दे रखा है 100। तो अपन क्या करेंगे, सीधा है L D I by D T is equal to Q by C. Q given है, सी गिवन है, एल गिवन है, D I by D T आ जाएगा ten to power four. Okay, next question पूछा है when Q is equal to 200, मतलब सेकंड ऑप्शन है Q is equal to 200, then value I will be. तो डेफिनेटली जब करंट ही मैक्सिमम है, चार्ज मैक्सिमम है तो करंट रहेगा नहीं, तो I will be zero, ये ऑप्शन नहीं है।
Maximum value of I three ampere, तो अपन कैसे मैक्सिमम कैसे फाइंड करेंगे, तो ये होता है energy conservation, Q divide by two C equal to half L I का स्क्वायर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आई का वैल्यू है वो थ्री एम्पियर नहीं आएगा। And when I is equal to one half of the maximum value, अब आपको बोला गया है कि जो आई है वो मैक्सिमम की हाफ है, तो इस क्वेश्चन करने के दो तीन तरीके हैं। देखो, एक तो अपन को पता है कि इसमें एनर्जी कंजर्व रहती है, तो एनर्जी कंजर्व रहती है तो मैक्सिमम एनर्जी क्या निकालेंगे, two C is equal to half L I maximum का स्क्वायर। अब क्या बोला है कि करंट जो है, करंट कितना हो रहा है, हाफ ऑफ द मैक्सिमम, तो उस समय एनर्जी कितनी होगी, that is half L I का स्क्वायर, ये कितना आई कितना है, आई नॉट का आधा, सो that is to का स्क्वायर। सो इंडक्टर के अंदर एनर्जी कितनी होगी, half L I naught square divide by four. ठीक है, तो बेसिकली कहना चाह रहे हैं कि जब इंडक्टर के अंदर एनर्जी इतनी हो जाए तो आपका क्यू का वैल्यू कितना रहेगा। अब देखो अपने पास क्या होती है, टोटल एनर्जी होती है कंजर्व, टोटल एनर्जी कंजर्व है, तो देखो यहाँ पर मैं एनर्जी की इक्वेशन लिख रहा हूँ, Q square divide by two C. यहां से बेसिकली मेरे पास ये आ जाएगा कि जो इंडक्टर के अंदर है एनर्जी कितनी है, मैक्सिमम की वन फोर्थ। तो मैं यहां पर लिख रहा हूं energy of the inductor plus energy of the capacitor. Now ये की एनर्जी होती है क्यू स्क्वायर बाई सी, तो मैं इसको लिख सकता हूं Q square divide by two C का वन फोर्थ, ये अब मेरे पास हो गया एट, और इसको मैं लिखूंगा Q square divide by two C. तो बेसिकली क्या हो गया अपने पास, देखो Q square divide by two C minus Q square divide by eight C is equal to Q by two C. ठीक है, इसको सॉल्व करोगे तो अपने पास आ जाएगा one seventy three microcoulomb. Okay, next question, next question given है आपको, an inductor of induct, sorry ये तो ऑलरेडी हो गया। A voltmeter and ammeter are joined in the series, ये इसको सीरीज में जोड़ दिया है, तो मेरे पास ये है एमीटर और ये है वोल्टमीटर, किसके साथ ऐड किया है, आइडियल के साथ। क्वेश्चन आगे पढ़ लेते हैं। Now If a resistance equal to resistance of the ammeter is now joined parallel to the emitter, इसका मतलब ये जो अपन को दे रखा है ये आइडियल नहीं है क्योंकि रेजिस्टेंस एमीटर का है। तो मैं सिंप्लिसिटी के लिए इसको लिख लेता हूँ आर ए, इसको लिख लेता हूँ आर वी, ठीक है, या इसको तो मैं लिख लेता हूँ हूँ, इसको लिख लेता हूँ आर और इसको लिख लेता हूँ are not. Okay, तो इन्होंने बोला कि रीडिंग में क्या चेंज आएगा। तो सबसे पहले तो मैं बोल लेता हूँ कि जो इनिशियल करंट है आई, वो कितना है, E divide by R plus R naught, ठीक है, मेरे पास ये आ गया। नाउ ये तो इनिशियली ध्यान रखना, ये आपकी जो स्टार्ट की रीडिंग है फर्स्ट। अब आप बोल रहे हैं कि मैं यहाँ पर एक और आर जोड़ रहा हूँ आर, तो पहली बात तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि जब पैरेलल में ऐड करते हैं तो रेसिस्टेंस, इफेक्टिव रेजिस्टेंस कम हो जाता है, और वैसे इफेक्टिव रेसिस्टेंस कितना हो गया, इफेक्टिव रेजिस्टेंस हो गया R naught plus R by two. तो इसका मतलब जो है रेजिस्टेंस कम हो गया, तो जो I current है, जो आई टू है, that will be greater than I one. अब देखते हैं V will decrease slightly, V will increase. पहली तो बात है आगे वी की, तो वी का सिंपल सा ही है, V is equal to क्या हो जाएगा, आई इंटू, पहले कितना था I R one, sorry R naught, current था I one, और अब की रीडिंग क्या होगी आई टू are not. तो डेफिनेटली करंट इंक्रीज हो गया है तो, um, वोल्टेज भी इंक्रीज हो जाएगा, तो सेकंड ऑप्शन राइट है। अब दूसरा ऑप्शन देख रहे हैं, तीसरा और चौथा, A will be half of the initial value, तो डेफिनेटली हाफ नहीं रहेगा। हाफ क्यों नहीं रहेगा, आप सम, खुद समझ लो कि जो करंट है ना, करंट खुद ही कम हो गया है। देखो मैं करंट को ऐसे लिख सकता हूँ, आई टू है वो है आई माइनस समथिंग, तो कुछ तो कम हुआ है, क्योंकि करंट वो है ना आई टू है वो कम हो गया है, सॉरी आई टू क्या इंक्रीज हो गया है, तो ये डेल्टा आई प्लस डेल्टा, और उसमें करंट का डिवीजन हो रहा है, तो करंट आधा आधा हो रहा है। ये जो रीड करेगा इसकी जो रीडिंग रहेगी वो रीड क्या रहेगा, वो रहेगा इसका आधा, I plus delta divide by two, तो क्या हो गया I divide by two plus something delta by two. तो आंसर क्या होगा, एक तो करंट की रीडिंग है वो हाफ से थोड़ी ज्यादा रहेगी, तो it will be more slightly more than half of the, क्योंकि हाफ से समथिंग ज्यादा, ठीक है। जब भी मैक्सिमम मतलब स्लाइटली ज्यादा है स्लाइटली कम आए तो अपन को इस टाइप से यूज करना है। ये आई टू समझ में आ गया ना, आई टू क्या है, आई प्लस समथिंग, क्योंकि करंट डिग्री इंक्रीज हो गया है तो आपको ऐड करना पड़ेगा। और ये रीड क्या करेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस बराबर करंट आधा आधा जाएगा, दोनों में इक्वल जाएगा, तो मैंने आई प्लस डेल्टा का आधा कर दिया, तो ये आ गया I by two plus something plus two, तो आधे से थोड़ा सा ज्यादा हो गया।
Next, in the given so in given figure shown the variation of magnetic field inside the outside of the two long solenoid wire of A and B. आपको A और B दे रखा है। देखो आपको पता है कि करंट लीनियर कब तक इंक्रीज होता है, जब तक कि रेडियस इक्वल नहीं हो जाती। तो यहाँ से एक तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि ए की जो रेडियस है वो कम है, वायर इज, तो, तो radius of the wire B is greater, तो बी ग्रेटर है, खत्म बात, पहली बात ये होगी। अच्छा, इसमें एक और बोला है carry the same current uniformly, तो करंट का वैल्यू सेम है, तो आपको डेंसिटी पूछा है, तो जे का फॉर्मूला क्या होता है, I divide by pi R का स्क्वायर। तो सीधी सी बात है, जिसका आर ज्यादा रहेगा उसका डेंसिटी कम होगी, तो इसका आंसर आ जाएगा थर्ड वन मोर। ठीक है, सो ये हो गया अपने पास इसका आंसर। क्या बोला है, a magnetic needle suspended parallel to the magnetic field, मतलब आपको एक नीडल दे रखी है जिसका बी है और वो बी के पैरेलल में है दोनों, मतलब एम और बी एक दूसरे के पैरेलल है। Require root three joule of work to turn it through sixty degree. तो देखो वर्क डन का फॉर्मूला क्या रहेगा, वर्क डन का फॉर्मूला होता है U final minus U initial. Now U final कितना है, minus M B cos sixty, cos sixty कितना होता है one by two, minus initial कितना था माइनस ऑफ एम बी, तो हो गया प्लस, तो ये हो गया अपने पास एम बी बाई टू, वो आपको कितना दे रखा है रूट थ्री। अब बोला कि उसको यदि वहीं मेंटेन रखना टॉर्क कितना चाहिए, तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है एम बी साइन थीटा, तो एम बी साइन कितना होता है root three by two. Now उसका अपन वैल्यू यूज कर लेते हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा थ्री। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है the arrangement of the capacitance shown in the figure is capacitance capacitor is nine microfarad, the equivalent capacitance between the point A and B. देखो इसको अपन को फाइंड करना है ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट क्या है, तो अपन देख तो एक तो पॉइंट एक पॉइंट मैं ले लेता हूँ जिस पॉइंट पी है, तो ये पॉइंट, अच्छा इस पूरे का ये पॉइंट इसका ए है, इसका ये पॉइंट बी है, इसका पॉइंट बी है। तो एक तो मुझे ये पता चल गया कि ये जो है सी और सी वन और सी थ्री एक दूसरे पैरेलल है, तो मैं ए से स्टार्ट करता हूँ। ए के एक तो मेरे कैपेसिटर जुड़ा हुआ है ये सी टू, और एक कैपेसिटर ये मेरे पास सी फोर, ये सीधे सीधे जुड़े हुए हैं। सी टू जुड़ा हुआ है पॉइंट पी से, तो मैं पॉइंट पी बना लेता हूँ यहाँ पर पी, पी से दो कैपेसिटर जुड़े हुए हैं, सी फोर सीधे सीधा बी से जुड़ा हुआ है, तो एक मिनट थोड़ा सा चेंज करते हैं यहाँ पर डायग्राम।
यहाँ से मेरे पास दो कैपेसिटर हैं, एक ऐसे और एक ऐसे। कौन सा कौन सा है, मैं सी थ्री ले लेता हूँ, ये सी थ्री और ये सी वन, ये ऐसे, ये दोनों कनेक्टेड है बी से और ये सीधा कनेक्टेड है बी से, ठीक है। तो ये दोनों हो गए पैरेलल में, ये सीरीज में, फिर ये दोनों पैरेलल में, ओके। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 15 microfarad. Next, the circular coil of radius 10 centimeter having 500 turns and the total resistance is placed initially perpendicular to the earth magnetic field. इसके परपेंडिकुलर रखा है। The coil is rotated about its, देखो कॉइल को परपेंडिकुलर रखा है, एरिया परपेंडिकुलर नहीं है, एरिया उसी डायरेक्शन में है, ठीक है ना। तो coil is rotate about its vertical diameter by angle 2 pi. इसका मतलब सीधा सा क्या हुआ कि एरिया चेंज कर दिया, तो जो फ्लक्स में चेंज आएगा वो आएगा टू बी ए एन, ठीक है। In 5 second the induced current is, तो मेरे पास ये आ गया फ्लक्स, आई का वैल्यू आ गया डी फाइव बाई, सॉरी ये होता है फ्लक्स, ई होता है D phi by D T, D phi कितना है अपने पास two B N A, time कितना है अपने पास 0.5, और आई का वैल्यू होता है ई डिवाइड बाई are, ठीक है। तो अब इसका अपन वैल्यू पुट करेंगे तो इसका आ जाएगा 1 milli ampere. Next, the current of 2 ampere flow in the circuit shown in the figure, the potential difference B and D. देखो इसमें क्या करना है, आ, लेट इसमें मैं मान लेता हूँ करंट I one जा रहा है और इसमें करंट I to जा रहा है, तो बेसिकली अपन को पहले तो I one और, और I one find करना ईजी है, आपको यदि याद होगा तो I one का होता है सामने वाले का रेजिस्टेंस, ये कितना है ten, ten divide by total resistance, ये है 10 और प्लस ये हो गया 15 इंटू टू एम्पियर, ठीक है। तो ये काट लेते हैं तो ये आ जाएगा फोर बाई थ्री, और ऐसे मेरे पास आई टू आ जाएगा, वो आएगा 5, क्योंकि 5 डिवाइड बाई 15 इंटू टू, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा टू बाई थ्री। अब आपको बी और डी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस का मॉडुलस पूछा है, तो आप कहीं से भी इक्वेशन निकलो, मैं यहाँ से लिखता हूँ V B minus I one three plus seven I two is equal to V D, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास जब सॉल्व करूँगा डी तो आ जाएगा सेवन आई टू माइनस का plus three I one, solve करेंगे तो आ जाएगा टू बाई थ्री, ठीक है। Consider the plate, uh, parallel plate capacitor of the capacitance 10 microfarad. देखो फर्स्ट क्या गिवन है आपको, जो 10 है वो है, फॉर्मूला क्या होता है सी का, mu epsilon naught Epsilon naught A divide by D, ठीक है। इसका मतलब क्या है, epsilon naught A divide by D का जो वैल्यू है वो है 10। Now next क्या है, when the gap between the plate is filled partially with the dielectric of the dielectric constant 4, ये आपको डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट दे रखा है 4 इसके अंदर, और इसका एरिया कितना है ए बाई टू। तो मैं यदि इसको सी टू मानता हूँ, इसको सी वन मानता हूँ, और ये भी कितना रहेगा सी वन ही रहेगा, because same to same है। तो पहले तो क्या देखो सी वन क्या है, सी वन है, बाकी सब कुछ है, डिस्टेंस हो गया एरिया वन बाई फोर हो गया, तो जो कैपेसिटेंस है वो हो जाएगा कैपेसिटेंस बाई फोर, तो कितना है ten divide by four that is two point five, ठीक है। तो इसका तो है टू पॉइंट फाइव, इसका है टू पॉइंट फाइव, और ये जो है सी टू, सी टू में क्या होगा देखो, सी टू में क्या है, एक तो एरिया आधा है, तो एप्सिलॉन not के कितना है इसका, के है इज फोर, तो four area one by two divide by D, तो ये एक्चुअली हो गया two time of the original, तो वो कितना था ट्वेंटी, अभी तीनों पैरेलल में, तो twenty plus two point five plus two point twenty five, आपको टेन पावर माइनस फाइव में पूछा है तो आंसर हो जाएगा two point five. Okay, next, battery of the EMF 3 volt and the internal resistance 2.5 is being charged with the 5 ampere current. What is the potential difference of terminals? तो ये तो सिंपल सा होता है, टर्मिनल्स का फॉर्मूला होता है जब चार्ज हो रहा हो तो E plus I R, E का वैल्यू आपको दे रखा है 3 प्लस I है 5, 0.25, तो हो जाएगा 4.25। Okay, next, next In the meter bridge experiment, the length AB of the wire is 1 meter. The resistance X and Y have value. आपको X और Y का वैल्यू गिवन है, ये है 5, सॉरी ये है 5 और ये है आपके पास 2। When the shunt resistance S is connected to X, अब ये जो यहाँ पर X था उसमें आपको X ये कनेक्ट कर दिया, ये वाला connect to X. The balancing point is found to be 0.6 meter from the A. The resistance A, resistance A is the shunt is, आपको बोला है कि शंट का रेसिस्टेंस क्या होगा। देखो x और कुछ नहीं, x ये वाला है, y इस साइड वाला, इसके अंदर शंट जोड़ा है, अपन को इसका वैल्यू फाइंड करना है, that is your S। तो आप ये दोनों कितने पैरेलल में, तो पैरेलल में S five S divide by five plus S, और देखो ये है पॉइंट सिक्स, तो ये कितना होगा पॉइंट फोर। अब उनको पता है कि इन दोनों का जो मल्टीप्लाई होता है क्या होता है इक्वल, तो पॉइंट फोर इक्वल टू वो कितना है टू इंटू पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास सेवन पॉइंट फाइव इसका आंसर आ जाएगा। Next, One metre long metallic wire is broken into two unequal part P and Q. एक पार्ट P है और एक पार्ट Q है, अनइक्वल है। P part of the wire is uniformly extended into another wire R. इसको कन्वर्ट किया है किसी R के अंदर, कोई नया रेसिस्टेंस है R उसके अंदर। Twice the length of P, तो इसकी जो लेंथ है वो इस P की डबल है। सो let इसका रेसिस्टेंस में मान लें तो are not, तो इसका रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा, N square of the R naught, मतलब four time of R naught. ठीक है, ये आपको इसका फोर रेसिस्टेंस जो P का है इसका फोर टाइम इसका रेसिस्टेंस मिल गया। Resistance R is equal to that of Q, R और रेजिस्टेंस Q दोनों बराबर दे रखा है। The ratio of the resistance P and R is, देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, Q का इसमें कोई रोल नहीं है, ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। ठीक है, तो क्या बोला है कि इनका रेशियो कितना रहेगा, तो अपन को पता है इनका रेशियो कितना रहेगा, वन बाई फोर, क्योंकि फोर टाइम हुआ है, वन बाई फोर। आंसर क्या दे रहेगा, एन बाई सिक्सटीन, तो अपने पास एन बाई सिक्सटीन, एन निकालो तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर। ओके, तो thank you, I think बहुत ईजी पेपर था ये, अच्छे मार्क्स आना चाहिए। Okay, bye bye, take care.